नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा, मान लीजिए किसी कारणवश अगर आप पढ़ाई नहीं कर पाए, ba exam की तैयारी नहीं कर पाए, तो ba exam में बिना पढ़े कैसे पास होना है। दोस्तों देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कमेंट कर रहे थे कि सर कल से मेरा एग्ज़ाम होने वाला है और मैं एग्ज़ाम की तैयारी नहीं कर पाया हूँ। कुछ लोग कमेंट कर रहे थे कि सर कोई ऐसा तरीका बताइए जिससे कि मैं एग्ज़ाम में अच्छे नंबर से पास हो जाऊँ। तो दोस्तों अगर आपकी भी यही समस्या है तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे तरीके बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करके आप ba परीक्षा में अच्छे नंबर से पास होंगे। तो दोस्तों आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि ba की कॉपी चेक करने वाले जो एग्जामिनर होते हैं वो आपको नंबर कैसे देते हैं। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि एग्जामिनर जो होते हैं आपकी कॉपी में दो तीन चीज़ें चेक करते हैं। अगर वो दो तीन चीज़ें उन्हें अच्छी लगती है तो वो आपको नंबर देते हैं। सबसे पहले ba के जो एग्जामिनर होते हैं आपकी कॉपी में देखते हैं दोस्तों हेडिंग। अगर आपका हेडिंग अच्छा है, अगर आप हेडिंग को अच्छे तरीके से लिखे हैं तो एग्जामिनर आपकी हेडिंग को देखकर ही नंबर देते हैं। उसके बाद से आपकी कॉपी में दूसरा चीज़ चेक करते हैं, वो होता है लिखावट। दोस्तों अगर आपकी लिखावट अच्छी है, अगर आप शब्दों को अच्छे तरीके से लिखे हैं कॉपी में, तो एग्जामिनर आपकी लिखावट को देखकर भी नंबर देते हैं। उसके बाद से तीसरा चेक करते हैं दोस्तों पेज। यहाँ पे पेज का मतलब ये हुआ दोस्तों कि मान लीजिए जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होता है जिसका उत्तर हमें 500 शब्दों में लिखना होता है, तो अगर आप इसका उत्तर 500 शब्दों में लिखे हैं यानी कि 3 पेज में लिखे हैं, तो एग्जामिनर ये देखता है कि इसका उत्तर कितने पेज में लिखा गया है, यानी कि कितने शब्दों में लिखा गया है। तो एग्जामिनर शब्दों को नहीं काउंट करता है, एग्जामिनर पेज गिनता है। 500 शब्दों का मतलब कम से कम 3 से 4 पेज के अंदर ये उत्तर लिखा होना चाहिए। तो एग्जामिनर इन तीन चीज़ों को देखकर ही आपको नंबर देता है, हेडिंग, लिखावट और पेज। अगर आप अपनी कॉपी में अच्छे तरीके से हेडिंग लिखेंगे आपकी लिखावट अच्छी रहेगी, और अगर दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का उत्तर आप 3 से 4 पेज के अंदर लिखे रहेंगे तो एग्जामिनर आपको अच्छा नंबर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर तो ये क्लियर हो गया कि अगर आपकी हेडिंग लिखावट अच्छी है और पेज में लिखे हैं, अगर 3 पेज के अंदर अगर आप उत्तर लिखे हैं तो आपको एग्जामिनर नंबर देते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि दोस्तों देखिए, ज़्यादातर स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो परीक्षा के अंदर कॉपी तो बहुत ज़्यादा लिख देते हैं, 30 पेज भी लिख देते हैं, लेकिन उनको नंबर नहीं मिलता है। रीज़न ये होता है दोस्तों कि उनको कॉपी लिखने का जो तरीका है वो पता नहीं होता है, वो गलत तरीके से लिखते हैं, कुछ मिस्टेक्स करते हैं जिसकी वजह से उनके नंबर कटते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे तो सवाल ये आ रहा है कि आपको तो परीक्षा में पास होना है और आप तो परीक्षा की तैयारी भी नहीं की है, तो आप कैसे परीक्षा में पास होंगे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं उन मिस्टेक्स के बारे में जो आपको परीक्षा के अंदर बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम मिस्टेक्स के बारे में बात करेंगे, उसके बाद से मैं बताऊंगा कि सही तरीका क्या है लिखने का, और लास्ट में मैं बताऊंगा कि अगर आप परीक्षा की तैयारी नहीं किए हैं, कुछ भी पढ़ाई नहीं किए हैं, तो आप परीक्षा में कैसे लिखेंगे और कैसे पास होंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं उन गलतियों के बारे में जो गलतियाँ आपको परीक्षा के अंदर बिल्कुल भी नहीं करना है। देखिए दोस्तों सबसे पहली गलती की बात करता हूं मैं, तो सबसे पहली गलती जो होता है, जो ज़्यादातर स्टूडेंट परीक्षा में करते हैं, वो ये करते हैं कि जब वो प्रश्न संख्या लिखते हैं तो प्रश्न संख्या लिखते समय वो बीच में इस तरीके से तीर का निशान बनाते हैं। दोस्तों देखिए इस तरीके से क्या करते हैं, तीर का निशान बनाते हैं। इस तरीके से आपको दिख रहा है ना, इस तरीके से प्रश्न लिखते हैं, उसके बाद यहाँ पे तीर का निशान बनाते हैं और प्रश्न संख्या लिखते हैं। दोस्तों आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि ये गलत तरीका होता है, ध्यान दीजिएगा। अगर आप परीक्षा में तीर का निशान बनाएंगे, इस तरीके से प्रश्न संख्या पर लिखने समय इस समय तीर का निशान बनाएंगे तो ये तरीका गलत होता है, इस तरीके से आप बिल्कुल भी मत लिखिएगा। उसके बाद से दूसरी गलती क्या करते हैं कि जब वो उत्तर संख्या लिखते हैं तो उत्तर संख्या लिखते समय भी क्या करते हैं कि उत्तर लिखने के बाद सामने इस तरीके से तीर का निशान बनाते हैं और ये गलती ज़्यादातर लोग करते हैं और इस गलती की वजह से जो है एग्जामिनर उनको ज़्यादा नंबर नहीं देता है, बल्कि उनका नंबर कटता है। तो आपको क्या करना है, आपको परीक्षा में इस तरीके से तीर का निशान नहीं बनाना है, ये भी तरीका गलत होता है दोस्तों, तीर का निशान आपको नहीं बनाना है, ठीक है। उसके बाद से तीसरी गलती की बात करते हैं। जो तीसरी गलती है दोस्तों, तीसरी गलती ये है, देखिए तीसरी गलती ये है कि जब वो हेडिंग लिखते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जब हेडिंग लिखते हैं तो हेडिंग लिखने के बाद इस तरीके से नीचे अंडरलाइन देने के बाद यहाँ पे स्टार बनाते हैं। दोस्तों देखिए यहाँ पे इस तरीके से स्टार बनाते हैं, तो इस तरीके से आपको स्टार नहीं बनाना है क्योंकि अगर इस तरीके से स्टार बनाएंगे तो एग्जामिनर आपके नंबर को काटेगा, क्योंकि ये जो तरीका है बिल्कुल गलत तरीका है, क्योंकि ये डिजाइनिंग का आप परीक्षा नहीं दे रहे हैं कि आप यहाँ पे तीर बनाएंगे या स्टार बनाएंगे, ठीक है। आप ba exam की परीक्षा दे रहे हैं, यहाँ पे आपको तीर स्टार ये सब नहीं बनाना है। तो अगर आप स्टार बना बना के लिखेंगे हेडिंग को तो ये गलत तरीका होता है, इस तरीके से आपको नहीं लिखना है। तो ये गलती हो गया तीसरा। उसके बाद से चौथी गलती की अगर बात करें हम, तो चौथी गलती दोस्तों यहाँ पे ये होती है कि ज़्यादातर स्टूडेंटों के दिमाग में ये होता है कि मैं परीक्षा में जाऊँगा और शब्दों को दूर दूर लिखूँगा तो मेरी कापी जल्दी भरेगी और जल्दी कापी भरेगी तो एग्जामिनर मुझे ज़्यादा नंबर देगा। लेकिन ये बिल्कुल गलत तरीका होता है दोस्तों, और इस तरीके से जो एग्जामिनर होते हैं उनको नंबर भी नहीं देते हैं। देखिए ये जो शब्द लिखा गया है, इनके शब्दों के बीच की दूरी दोस्तों बहुत ज़्यादा है, इनके शब्दों के बीच की दूरी जो है बहुत ज़्यादा है। तो ज़्यादातर स्टूडेंट जो इस तरीके से कापी लिखते हैं, शब्दों को दूर दूर लिखते हैं, उनका नंबर दोस्तों हंड्रेड परसेंट करता है। क्यों? क्योंकि एग्जामिनर जो होते हैं उनको ये पता चल जाता है कि ये कापी भरने के लिए दूर दूर शब्दों को लिखा गया है और उसके बाद से एग्जामिनर उनको नंबर नहीं देते हैं। देखिए इन शब्दों के बीच की दूरी कितना है, इतना इतना है दोस्तों, इन शब्दों के बीच की दूरी इतना ज़्यादा है। अगर आप शब्दों के बीच की दूरी इतना ज़्यादा लिखेंगे, इतना ज़्यादा गैप देंगे तो आपका नंबर अवश्य कटेगा। तो ये गलती भी आपको परीक्षा के अंदर नहीं करना है, इतना दूर दूर आपको नहीं लिखना है, ठीक है। अब चलिए अगली गलती की बात करते हैं, जो अगली गलती आपको परीक्षा में नहीं करना है। दोस्तों अगली गलती ये है कि ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं कि शब्दों को बड़ा बड़ा लिखते हैं कॉपी भरने के चक्कर में। देखिए यहाँ पे शब्दों को बहुत बड़ा बड़ा करके लिखा गया है, तो शब्दों को आपको क्या करना है, आपको शब्दों को बड़ा बड़ा भी नहीं लिखना है, क्योंकि अगर आप शब्दों को बड़ा बड़ा लिखेंगे तो एग्जामिनर जो है आपका नंबर अवश्य काटेगा। तो इस तरीके से आपको शब्दों को बड़ा नहीं लिखना है। आप जिस तरीके से लिखते हैं, आप छोटा अगर लिखते हैं तो छोटा लिखिए, बड़ा लिखते हैं तो बड़ा लिखिए, लेकिन इतना बड़ा बड़ा आपको कॉपी भरने के चक्कर में, इस पर्पज़ से आपको ये कॉपी भरने के चक्कर में ये सब नहीं लिखना है, इतना बड़ा बड़ा शब्द नहीं लिखना है, ये गलत तरीका होता है, ठीक है। अब चलिए अगली गलती की बात करते हैं जो ज़्यादातर स्टूडेंट करते हैं परीक्षा में, वो क्या करते हैं। दोस्तों देखिए, ज़्यादातर स्टूडेंट जो परीक्षा में गलती करते हैं वो ये करते हैं कि परीक्षा में वो स्केच का यूज़ करते हैं। जब वो लिखते हैं तो लिखने के लिए वो क्या करते हैं, हेडिंग लिखने के लिए ज़्यादातर स्टूडेंट प्रश्न संख्या लिखने के लिए स्केच का यूज़ करते हैं। और इससे क्या होता है मैं अभी आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे अगर वो हेडिंग लिखते हैं, कुछ भी लिखते हैं, जैसे कुछ भी अगर वो लिखते हैं यहाँ पे, जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैं कुछ भी लिख रहा हूँ, तो अगर वो पेज के दूसरे साइड पर, अगर इस साइड पे पेज पे लिख रहे हो, ठीक है, तो होता क्या है कि जो स्केच से लिखते हैं परीक्षा में, तो पेज के दूसरे साइड पे, देखिए दोस्तों पेज के दूसरे साइड पे उसकी स्याही उतर जाती है। देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे स्याही इसकी उतर गई है। अगर स्केच से आप अगर परीक्षा में लिखते हैं तो होता क्या है कि पेज के दूसरे साइड पे उसकी स्याही उतर जाती है, और इससे क्या होता है कि दूसरे साइड के जो अक्षर होते हैं, दूसरे साइड के अक्षर जो होते हैं, स्याही की वजह से वो भी अक्षर ख़राब हो जाते हैं। तो आपको दोस्तों स्केच का यूज बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि अगर आप स्केच का यूज करेंगे तो इससे आपकी जो है अक्षर जो है ख़राब हो जाएंगे और आपकी जो लिखावट है वो भी ख़राब हो जाएगी, क्योंकि स्केच जो होता है दोस्तों, इसकी जो स्याही होती है वो दूर तक फैलती है और दूर तक फैलने की वजह से इसके दूसरे साइड पर भी, तीसरे कॉपी पर भी स्याही इसकी लग जाती है। देखिए यहाँ पर भी स्याही आ गई है और इसके दूसरे साइड पर भी देखेंगे तो यहाँ पर भी स्केच का स्याही लग गया है। तो आपको ये गलती नहीं करना है, आपको स्केच का प्रयोग नहीं करना है, ठीक है, आपको स्केच का प्रयोग नहीं करना है। तो दोस्तों ये तो हो गई गलती कुछ जिसकी वजह से एग्जामिनर जो है उनको नंबर नहीं देता है। अब मैं बात कर लेता हूँ कि सही तरीका क्या है और किस तरीके से आप परीक्षा में लिखेंगे सही तरीके से। दोस्तों देखिए, सही तरीका यहाँ पे ये है कि आपको क्या करना है, आपको प्रश्न संख्या इस तरीके से लिखना है। आपको सिंपल यहाँ पे प्रश्न लिखना है, उसके बाद एक डैश देना है और यहाँ पे प्रश्न संख्या एक दो तीन जितना भी हो यहाँ पे प्रश्न संख्या इस तरीके से लिखना है और नीचे डबल अंडरलाइन इस तरीके से कर सकते हैं। ये दोस्तों बिल्कुल सही तरीका होता है। उसके बाद अगर आपको उत्तर संख्या लिखना है तो यहाँ पे उत्तर लिखेंगे और सिंपल एक इस तरीके से इसके सामने डैश देंगे। आपको तीर का निशान नहीं बनाना है, ठीक है, आपको इस तरीके से उत्तर लिखना है। उसके बाद से आगे आपको बताता हूँ क्या करना है। देखिए हेडिंग आपको कैसे लिखना है। तो दोस्तों देखिए इस तरीके से आप हेडिंग लिखेंगे तो ये तरीका बिल्कुल सही होता है। आपको इस तरीके से हेडिंग लिखना है, नीचे इस तरीके से अंडरलाइन दे सकते हैं और सामने इस तरीके से लिख सकते हैं। आप इस तरीके से लिखेंगे तो ये तरीका बिल्कुल सही होता है दोस्तों, इसमें आपका एग्जामिनर नंबर नहीं करता है। ये सही तरीका होता है एग्जाम में लिखने का। तो दोस्तों इस तरीके से आपको हेडिंग लिखना है, आपको स्टार नहीं बनाना है यहाँ पे, इस बात को याद रखिएगा। अब चलिए आगे बात करते हैं। दोस्तों देखिए अगले पेज पे मैं आपको बताया था कि ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं, शब्दों को दूर दूर लिखते हैं, लेकिन आपको शब्दों को दूर दूर नहीं लिखना है। आपके शब्दों की दूरी कम से कम इतना, ज़्यादा से ज़्यादा इतना होना चाहिए, ठीक है। आपको इतने दूर दूर पे शब्दों को लिखना है। इससे क्या होगा कि एग्जामिनर जो होते हैं उनको लगेगा कि हाँ ये कॉपी नहीं भरा है, ये अच्छे से पढ़ एक्सप्लेन करते हुए लिखा है। और इससे क्या होगा कि वो आपके नंबर को नहीं काटेंगे, वो आपको नंबर देंगे। आप जितना लिखेंगे उतना आपको नंबर मिलेगा। तो आपके शब्दों के बीच की दूरी इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, इतना दूरी आपके शब्दों में होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं अगली गलती की, जो अगली गलती लोग करते हैं और आपको नहीं करना है, सही तरीका क्या है। दोस्तों देखिए, होता क्या है कि ज़्यादातर स्टूडेंट जल्दीबाजी में लिखते हैं तो उनके ऊपर जो शब्दों के ऊपर की जो लाइन होती है दोस्तों, ये जो शब्दों के ऊपर जो लाइन खींची जाती है वो यहाँ पे टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे शब्दों के ऊपर जो लाइन खींचा गया है वो टेढ़ा हो गया है, यहाँ पर भी टेढ़ा हो गया है, यहाँ पर भी हुआ है, यहाँ पर भी टेढ़ा हुआ है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको परीक्षा में बिल्कुल भी नहीं लिखना है, क्योंकि शब्दों के ऊपर जो लाइन खींची जाती है अगर वो लाइन सीधी खींचेंगे तो आपके शब्द अच्छे दिखेंगे और आपकी राइटिंग भी अच्छी दिखेगी। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे शब्दों के ऊपर जो लाइन खींचा गया है, शब्दों के ऊपर लाइन जो है बिल्कुल सीधा खींचा गया है, तो इससे ये राइटिंग जो है अच्छी लग रही है। और अगर आप इस तरीके से लिखेंगे शब्दों के ऊपर जो लाइनिंग अगर ये सीधा नहीं खींचेंगे, शब्दों के ऊपर की जो लाइनिंग होती है ना, ये ये लाइनिंग अगर आप सीधा नहीं खींचेंगे तो इससे आपकी राइटिंग अच्छी नहीं होगी, ठीक है। तो ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको लाइनिंग जो है सीधा खींचना है और इस तरीके से आपको अच्छे तरीके से लिखना है। अब अगली गलती की बात करते हैं दोस्तों, जो ज़्यादातर स्टूडेंट करते हैं। जैसे मान लीजिए कोई भी शब्द अगर गलती हो जाता है, जैसे मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे और कोई भी शब्द, जैसे ये शब्द है, ये शब्द गलती हो जाता है, तो ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं कि इस शब्द को इस तरीके से इस तरीके से काटने लगते हैं, ठीक है, इस तरीके से काट देते हैं उसको। दोस्तों आपको ये गलती परीक्षा में नहीं करना है। अगर आपसे कोई शब्द गलती हो जाती है तो आपको इस तरीके से नहीं काटना है, ठीक है, आपको इस तरीके से नहीं काटना है। आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए कि ये शब्द गलती हो गया, आपसे गलती हो गया, तो आपको क्या करना है, बीच से बस एक इस तरीके से लिख, इस तरीके से खाँच देना है। इससे क्या होगा कि आपके जो बाकी के जो अक्षर हैं वो भी भद्दा नहीं दिखेंगे। और इस तरीके से लिखेंगे तो देखिए कितना भद्दा दिख रहा है। अगर यहाँ पे कोई शब्द है, अगर मैं इसको इस तरीके से इस तरीके से गलती करूँगा तो देखिए कितना भद्दा दिख रहा है और ये हाईलाइट हो जाएगा आपके पूरे पेपर, पूरे जो है कॉपी के अंदर जो पेज है आपका, जो हेडिंग लिख रहे हैं, जो टॉपिक लिख रहे हैं, उसके अंदर दोस्तों इस तरीके से काटेंगे तो ये हाईलाइट हो जाएगा और एग्जामिनर का जो नज़र है वो इसी पे जाएगा, इसकी वजह से वो नंबर आपका काटेगा। तो आपको इस तरीके से गलती हो जाए अगर शब्द कोई, तो बस बीच से इस तरीके से एक डैश देना है। जैसे यहाँ पे कोई गलती हो गया तो मैं क्या करूँगा, बीच से इस तरीके से आपको डैश दे देना है। ये सही तरीका होता है। इस तरीके से आपको से गलती हो जाए तो बीच से इस तरीके से खा दीजिएगा। आपको इस तरीके से इस तरीके से नहीं करना है, ये बिल्कुल गलत तरीका होता है। तो दोस्तों तो ये हो गई बात की आपको किस तरीके से लिखना है और किस तरीके से नहीं लिखना है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि एग्ज़ाम के अंदर मान लीजिए अगर आप तैयारी नहीं किए हैं, आपको कुछ भी नहीं आ रहा है, तो आप कैसे पास होंगे। दोस्तों देखिए, उसका एक ही तरीका है जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको मैं बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे मैं कुछ क्वेश्चन लेके आपको बता रहा हूँ एग्जाम्पल देते हुए। देखिए मान लीजिए यहाँ पे एक क्वेश्चन है, उसको समझ लीजिए। मान लीजिए यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि परिस्थिति, परिस्थिति किसे कहते हैं, प्रदत्त एवं अर्जित परिस्थिति में अंतर स्पष्ट कीजिए। परिस्थिति से आप क्या समझते हैं, प्रदत्त परिस्थिति के निर्धारकों की विवेचना कीजिए। मान लीजिए परीक्षा में आप बैठे हुए हैं, आपको क्वेश्चन पेपर मिल गया और आपके क्वेश्चन में पहला प्रश्न, दूसरा प्रश्न या जो भी प्रश्न है, मान लीजिए ये प्रश्न आ गया आपको कि ये प्रश्न हल कीजिए, ये प्रश्न का उत्तर दीजिए, और आपको इस प्रश्न का उत्तर बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, आपको ये भी पता नहीं है कि ये प्रश्न आप देखे भी नहीं, आपको ये भी पता नहीं कि प्रश्न मैं कभी पढ़ा भी हूँ या नहीं पढ़ा हूँ। तो आपको क्या करना है कि ये जो प्रश्न है इस प्रश्न को दो से तीन बार पढ़ना है, ठीक है। और दो से तीन बार पढ़ने के बाद आपको क्या करना है कि आपको अपने दिमाग का प्रयोग करना है, आपके अपने दिमाग से इसमें से आपको हेडिंग बनाना है, ठीक है। हेडिंग बनाना है और हेडिंग बना के, जैसे मान लीजिए यहाँ पे हेडिंग बनाया है सामाजिक परिस्थिति, तो इस तरीके से आपको अपने दिमाग से देखना है कि इस क्वेश्चन में से मैं किस तरीके से हेडिंग बनाऊँ। अगर आप इस क्वेश्चन में ही इसका हेडिंग बनाने के लिए आपको मिल जाएगा, तो आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा और उसके बाद से ये जो क्वेश्चन आपको दिया रहेगा इसी में से आपको हेडिंग बनाना है और हेडिंग बना के उसके बाद से इसके अंदर कुछ लिखना होगा। उसके बाद इसके अंदर मान लीजिए सात से आठ लाइन जब आप लिख लिए, उसके बाद से फिर अपने दिमाग से एक और हेडिंग बनाइए, ठीक है। फिर एक और हेडिंग बनाइए और इस हेडिंग के अंदर भी कुछ लिखिए सात से आठ लाइन। फिर उसके बाद आप क्या कीजिए, उसके बाद एक और हेडिंग बनाइए, जैसे यहाँ पे प्रदत्त परिस्थिति लिखा गया है, एक और हेडिंग बनाइए। फिर उसके बाद से हेडिंग बना बना के आपको लिखना होगा। तो दोस्तों देखिए, अगर आप सोच रहे होंगे कि सर मुझे तो बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, मुझे हेडिंग बनाने भी नहीं आता है, मैं क्या करूं, तो देखिए अगर आपको हेडिंग बनाने में नहीं आता तो आप एक काम कर सकते हैं। जैसे आप देखिए, जैसे कोई भी प्रश्न आपसे अगर पूछा जा रहा है ना, तो प्रश्न के अंदर ही आपका हेडिंग बन जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रश्न है परिवार के प्रमुख प्रकारों का विवेचन कीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपका इसमें हेडिंग बन जाएगा कि परिवार, भारत में परिवार कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। संख्या के आधार पर परिवार कैसे होते हैं, परिवार के अंदर क्या-क्या होता है, परिवार का मुखिया कौन होता है, ठीक है, परिवार में कैसे संबंध होते हैं, पारिवारिक संबंध कैसे होते हैं। तो इन सब के ऊपर आप बना बना के देखिए दोस्तों, परीक्षा में अगर आपको कुछ भी नहीं आ रहा है ना तो क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है। जैसे मान लीजिए कि ये प्रश्न है और ये प्रश्न आपको नहीं आ रहा है, अगर आप सोचेंगे कि मान लीजिए ये प्रश्न जो है ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है और ये दस नंबर का प्रश्न है, कितने नंबर का है ये, मान लीजिए दस नंबर का प्रश्न है। अगर आप इस प्रश्न को छोड़ देंगे, हल नहीं करेंगे, इसका उत्तर नहीं लिखेंगे, तो आपको एक भी नंबर एग्जामिनर नहीं देगा, ठीक है। लेकिन अगर वही मान लीजिए इस प्रश्न के अंदर जो ये प्रश्न आपका है, अगर आप इस प्रश्न का उत्तर अगर आप अपने दिमाग से बना बना के लिख देंगे परीक्षा में, तो मान लीजिए अगर दस नंबर का है, अगर आप, आपको दस नंबर नहीं देगा, अगर आठ नंबर भी देगा तो भी आपको पासिंग नंबर तो मिल ही जाएगा ना। तो आपको क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है दोस्तों, अपने दिमाग का यूज़ करना है। अगर आप पढ़ाई किए हैं नहीं किए हैं इससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, फ़र्क ये पड़ेगा कि आपको लिखने का तरीका पता है कि नहीं पता है।
तो आपको अपने दिमाग का यूज करना है और दिमाग का यूज करके आपको इसी प्रश्न में से आपको बना बना के बना बना के उत्तर आपको लिखना है, आपको क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से जब आप क्वेश्चन को दो बार तीन बार पढ़ेंगे तो आपको ये खुद आइडिया हो जाएगा कि इसमें से मैं क्या हेडिंग बनाऊं। और आपको पास होना है तो उसका तरीका मैं और बता देता हूँ। देखिए, आपको पता होगा कि जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होता है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपको कितने होता है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का उत्तर आपको 500 शब्दों में देना होता है। तो आप क्या कीजिए कि आप जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपको है मिला हुआ है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का उत्तर आप क्या कीजिए, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का उत्तर आप सात से आठ शब्दों में दीजिए, सात से आठ, सॉरी, सात से आठ हेडिंग के अंदर दीजिए, सात से आठ हेडिंग बनाइए और उसके अंदर कम से कम तीन से चार पेज में इसका उत्तर लिखिए। इससे क्या होगा कि तीन से चार पेज के अंदर जब अंदर आप उत्तर लिखेंगे तो एग्जामिनर को लगेगा कि हाँ ये बंदा पढ़ा लिखा है और अच्छे से एक्सप्लेन करते हुए उत्तर को लिखा है, तो इससे जो है वो आपका नंबर जो है देगा, आपका नंबर काटेगा नहीं, ठीक है। तो आपको बस यही करना है कि आपको हर जो दी हर प्रश्न के अंदर कम से कम सात से आठ हेडिंग के अंदर ही उत्तर लिखना है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि सर मुझे हेडिंग बनाने भी नहीं आता है, मुझे उत्तर भी पता नहीं है। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे आपको थोड़ा सा दिमाग तो लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा मेहनत तो करना ही पड़ेगा। आप अगर दिमाग नहीं लगाएंगे तो फिर तो आपको पास होने से मतलब कि पास होने में आपकी कोई मदद नहीं कर सकता, ठीक है। आपको अपना दिमाग यूज करके जो भी प्रश्न है आपका, आपका अपना दिमाग यूज करके, जैसे यहाँ पे प्रश्न दे दिया है, नातेदारी को परिभाषित करते हुए इसके विभिन्न प्रकार के व्यवहारों की विवेचना कीजिए, नातेदारी से आप क्या समझते हैं, इसका महत्व बताइए। तो दोस्तों आपको पता ही है कि रिलेशन में क्या होता है, नातेदारी क्या होता है, रिलेशन कैसे होता है, व्यवहार कैसे होता है, एक दूसरे से क्या रिश्ता होता है। दोस्तों इसके ऊपर आप लिखिए ना, आप अपने दिमाग का यूज़ कीजिए, क्योंकि अभी तक तो आप हाई स्कूल इंटर के अंदर परीक्षा दे ही चुके हैं, आपको एक्सपीरियंस है। तो ba के एग्जाम में भी सेम वही है। आपको क्या करना है, देखिए ba का मतलब होता है कि दोस्तों ba के एग्जाम में ज़्यादातर लोग सोचते हैं कि यार उत्तर जो है सेम उत्तर लिखना होता है, मैं उत्तर अगर गलती लिख दिया तो एग्जामिनर पता ना नंबर देगा कि नहीं देगा। तो दोस्तों देखिए ba के एग्जाम में ना किसी भी प्रश्न का उत्तर लिखने का तरीका बहुत अलग-अलग होता है। आप अपने तरीके से लिखिए, कोई बंदा और अपने तरीके से लिखेगा, हर स्टूडेंट अपने अपने तरीके से इसको एक्सप्लेन करते हुए लिखते हैं। तो आप भी अपने दिमाग का यूज कीजिए और इसका उत्तर जो है अपने दिमाग से बना के लिखिए। अपने दिमाग से बना के लिखेंगे और एक चीज़ का हमेशा याद रखेंगे, अगर आप उसका उत्तर हेडिंग बना के लिखेंगे, देखिए उत्तर अगर आप हेडिंग बना के लिखेंगे, अपने दिमाग से ही बना बना के सात से आठ हेडिंग के अंदर लिखेंगे तो पक्का है कि एग्जामिनर आपको नंबर देगा। तो हेडिंग बनाते हुए देना है और इस तरीके से उत्तर आपको लिखना है। एक चीज़ मैं और आपको बता दूं दोस्तों, देखिए ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है, ये जो क्वेश्चन है, जैसे मान लीजिए कि आप तीन क्वेश्चन आपको हल करना है, दो क्वेश्चन का उत्तर आप लिख लिए और तीसरा क्वेश्चन जो है थोड़ा कठिन है, तीसरा क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है, तो दोस्तों आपको जो है क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, आपको प्रश्न छोड़ना नहीं है। क्यों नहीं छोड़ना है? क्योंकि मान लीजिए कि अगर वो पाँच नंबर का है, दस नंबर का है, अगर आप वो प्रश्न छोड़ देंगे तो एग्जामिनर आपको कुछ भी नंबर नहीं देगा। लेकिन अगर वही उस प्रश्न का उत्तर अगर आप दे देंगे तो एग्जामिनर आपको नंबर देगा। तो आपको प्रश्न छोड़ना नहीं है, आपको उसका उत्तर देना है।
दोस्तों देखिए, होता क्या है ना कि एग्जामिनर के पास कॉपी चेक करने का जो समय होता है वो दो से तीन मिनट का होता है। जो ba की कॉपी चेक करने वाले एग्जामिनर होते हैं, कॉपी चेक करते हैं, उनके पास दो से तीन मिनट का समय होता है, इससे ज़्यादा नहीं होता, क्योंकि उनके पास सैकड़ों हज़ारों कॉपी होती है जांचने के लिए। और वो एक कॉपी पे एक एक शब्दों को देख कर चेक नहीं करते हैं। वो क्या देखते हैं, वो हेडिंग देखते हैं, लिखावट देखते हैं और पेज देखते हैं। ये तीन चीज़ देखने के बाद ही नंबर देते हैं। देखिए, एग्जामिनर को पता नहीं है कि आप कितना पढ़े हैं कितना नहीं पढ़े हैं, ठीक है। वो तो आपको पता है कि आपने कितना तैयारी किया है कि नहीं किया है, आप पढ़ाई किए हैं कि नहीं किए हैं। तो एग्जामिनर को तो आप पता नहीं है ना कि आप कितना पढ़ाई किए हैं नहीं किए हैं, ये तो आपको पता है। तो अब यहाँ पे पास होना है तो आपको ये काम करना होगा कि आपको भी वही करना होगा जो पढ़े लिखे लड़के लिखते हैं। जिस तरीके से पढ़े लिखे लड़के एग्जाम में पेपर लिखते हैं, उसी तरीके से आपको भी बना बना के लिखना होगा। यानी कि आपको भी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का उत्तर सात से आठ हेडिंग के अंदर देना होगा और हर प्रश्न को लिखना होगा, कोई भी प्रश्न छोड़ना नहीं होगा। भले आपको आ रहा है नहीं आ रहा है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप अपने दिमाग से बना बना के लिखिए। आप समाज के अंदर देखिए कि समाज के अंदर क्या चल रहा है, समाज के अंदर उस क्वेश्चन से संबंधित तथ्य खोजिए, उस क्वेश्चन को बार बार पढ़िए। बार बार पढ़ेंगे तो आइडिया आपके दिमाग में ऑटोमेटिक आ जाएगा कि आजकल समाज में क्या चल रहा है। और इस प्रश्न के ऊपर आप क्या कीजिए, उस प्रश्न के ऊपर बना बना के अपने दिमाग से लिखिए। तो इस तरीके से अगर आप लिखेंगे तो आपको कुछ भी नहीं आएगा। और अगर आप सात से आठ हेडिंग के अंदर बना बना के लिख देंगे तो आपको पासिंग नंबर तो मिलेगा ही मिलेगा, ये गारंटी है। तो दोस्तों इस तरीके से आप परीक्षा में लिखिए और पास होइए। दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। दोस्तों अगले वीडियो में आपको बताऊँगा, अगर आप कमेंट करेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए तो मैं उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊँगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही।